नमस्कार, VKB News के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। महाराष्ट्र में भी बिजली गुल हो सकती है। बिजली उत्पादन करने वाली कंपनी महाजेनको के पास कोयले की भारी कमी हो गई है और खरीदने के लिए उसके पास पैसा नहीं है। उधर महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने फिर दोहराया है कि क्रूज पर छापेमारी का काम पूरी तरह से फर्जी है। साजिशन एक सेलिब्रिटी को जहाज पर बुलाया गया और फिर उन्हें फंसा दिया गया। इस बीच बड़ी खबर यह है कि बीएमसी मनोरी प्रोजेक्ट को समय पर पूरा करने के लिए अब ग्लोबल टेंडर निकालने के मूड में है। तो उत्तर भारतीयों की वापसी से कांग्रेस खुश है। उसने मुंबई के सभी छह जिलों में मुंबई कांग्रेस उत्तर भारतीय सम्मेलन आयोजित करने का फैसला लिया है। परेशान करने वाली खबर यह है कि काफी पहले शुरू होने के बावजूद मुंबई में बुजुर्गों का समूह टीकाकरण में पिछड़ गया है। कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए इसमें तेजी लाने की कोशिश की जा रही है। प्रदेश के इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
महाराष्ट्र में बिजली उत्पादन करने वाली कंपनी महाजेनको के पास कोयले की भारी कमी हो गई है। पहले जहां सात से बारह दिन तक कोयले का स्टॉक हुआ करता था, वहीं अब केवल डेढ़ से दो दिन का ही स्टॉक बचा है। पैसे की कमी से कोयला नहीं खरीदा जा रहा। भयंकर आर्थिक तंगी की स्थिति है। बिलों की वसूली नहीं किए जाने से बकाया राशि बढ़कर तिहत्तर हजार करोड़ रुपए हो गई है। विभाग ने कई तरह की योजनाएं घोषित की, लेकिन कोई रिस्पांस नहीं मिला। किसानों पर भी उनपचास हजार करोड़ रुपए का बकाया है, वसूली नहीं के बराबर है। अब आलम यह है कि कोयले का स्टॉक महज डेढ़ से दो दिन का ही रह गया है। अब कोयला खरीदने के लिए ऊर्जा विभाग ने मदद के लिए वित्त विभाग के सामने हाथ पसारा है, लेकिन वित्त मंत्री अजित पवार ऊर्जा विभाग के कामकाज से बेहद खफा है। मामला मुख्यमंत्री तक पहुंचा है। इधर ऊर्जा विभाग ने कहा है कि आर्थिक मदद नहीं की गई तो महाराष्ट्र कभी भी अंधेरे में जा सकता है। महाजेनको ने सरकार से वित्तीय मदद की मांग की है ताकि कोयला खरीदा जा सके। जानकारों का मानना है कि कोयला की कमी का असर बिजली उत्पादन पर पड़ सकता है। इससे महाराष्ट्र में बिजली गुल हो सकती है। महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अधिकारी समीर वानखेड़े पर फिर निशाना साधा है। नवाब मलिक ने फिर दोहराया कि क्रूज पर छापेमारी का काम पूरी तरह से फर्जी है। साजिशन एक सेलिब्रिटी को जहाज पर बुलाया गया और फिर उन्हें फंसा दिया गया। तस्वीरें दिखाते हुए कहा कि उस दिन जब क्रूज रेव पार्टी में एनसीबी ने रेड की थी, तब आठ या दस लोग नहीं बल्कि ग्यारह लोगों को डिटेन किया गया था।
बाद में तीन लोगों को छोड़ दिया गया था। मलिक ने उन तीनों लोगों के नाम भी मीडिया के साथ साझा किए। ये नाम है ऋषभ सचदेवा, प्रतीक गावा और अमीर फर्नीचर वाला। नवाब मलिक ने ऋषभ सचदेवा को छोड़े जाने वाला वीडियो भी मीडिया को दिखाया। उन्होंने वीडियो में दिखाया कि पहले तीनों को एनसीबी दफ्तर में अंदर लाया गया और कुछ देर बाद में उन्हें छोड़ दिया गया। मलिक ने आरोप लगाया कि महाराष्ट्र बीजेपी के नेताओं के साथ केंद्रीय बीजेपी नेताओं ने एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े पर दबाव बनाया था और इसी दबाव की वजह से इन तीनों लोगों को समीर वानखेड़े ने एनसीबी से जाने दिया। दरअसल समीर वानखेड़े ने बीजेपी नेताओं के इशारों पर इन तीन लोगों को छोड़ा, जबकि आर्यन खान इन्हीं लोगों के बुलावे पर वहां गए थे। समीर वानखेड़े के कॉल डिटेल्स की जांच की जानी चाहिए। बता दें कि ऋषि सचदेवा बीजेपी के युवा मोर्चा के पूर्व अध्यक्ष मोहित कंबोज के साले हैं। मुंबई अपनी प्यास समुद्र से बुझाएगी। अब वह चातक बनकर आस भरी नजर से समुद्री लहरों को रोज निहार रही है, ताकि कोई संदेशा तो मिले। जी हाँ, बीएमसी मनोरी प्रोजेक्ट को समय पर पूरा करने के लिए बीएमसी ग्लोबल टेंडर निकालने के मूड में है। मई 2022 में इस प्रोजेक्ट का ग्लोबल टेंडर निकाला जा सकता है। बता दें कि मुंबई में समुद्र के खारे पानी को मीठा कर पीने योग्य बनाने की ये मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की महत्वाकांक्षी योजना है, जिसे बीएमसी कमिश्नर आईएस चहल मूर्त रूप देने के लिए तत्पर है। मनोरी प्रोजेक्ट के लिए बीएमसी एमटीडीसी से 12 हेक्टेयर जमीन लेगी। इस प्रोजेक्ट के तैयार होने पर पहले चरण में प्रतिदिन मुंबई को 200 एमएलडी पानी मिलेगा। प्रोजेक्ट के दूसरे चरण में मुंबई को 400 एमएलडी पानी की प्रतिदिन आपूर्ति होगी। पिछले दिनों मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने समुद्र के पानी को मीठा करने के लिए इजराइल के साथ समझौता किया था। उससे इस प्रोजेक्ट को काफी फायदा मिलेगा। इस प्रोजेक्ट पर 3,520 करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। मुंबई में प्रतिदिन 3,850 एमएलडी पानी की आपूर्ति होती है, जबकि इससे कहीं ज्यादा पानी की आवश्यकता है। इस प्रोजेक्ट की रूपरेखा तैयार करने में लगभग छह महीने का समय लगेगा, जबकि इसे पूरा करने के लिए 30 महीने का लक्ष्य रखा गया है। शुरू में प्रोजेक्ट के लिए 6 हेक्टेयर जमीन की जरूरत है। इसके लिए मालाड के मनोरी में जगह तलाशी गई है। कांग्रेस में उत्तर भारतीयों की वापसी शुरू हो गई है। मुंबई कांग्रेस के उच्च पदस्थ सूत्रों ने बताया कि बीजेपी के पूर्व विधायक अभिराम सिंह के बेटे डॉक्टर सत्येंद्र सिंह कांग्रेस में शामिल हुए हैं। जल्द ही उत्तर भारतीय समाज के कई अन्य सम्माननीय लोग कांग्रेस में शामिल होने जा रहे हैं। शुक्रवार को मुंबई कांग्रेस के मुख्यालय राजीव गांधी भवन में डॉक्टर सत्येंद्र सिंह अपने कई समर्थक कार्यकर्ताओं के साथ मुंबई कांग्रेस में शामिल हुए। मुंबई कांग्रेस के अध्यक्ष भाई जगताप ने सभी का कांग्रेस में स्वागत किया। इस मौके पर पूर्व सांसद और दिल्ली प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष जयप्रकाश अग्रवाल भी मौजूद थे।
भाई जगताप ने घोषणा की कि मुंबई के सभी छह जिलों में मुंबई कांग्रेस उत्तर भारतीय सम्मेलन आयोजित करने जा रही है। इन सम्मेलनों के आयोजन की ज़िम्मेदारी कांग्रेस उत्तर भारतीय सेल को दी गई है। पहला सम्मेलन शनिवार को उत्तर मध्य मुंबई लोकसभा क्षेत्र की कालीना विधानसभा चुनाव क्षेत्र में होगा। उन्होंने बताया कि उत्तर भारतीय समाज को फिर से कांग्रेस के साथ जोड़ने के लिए मुंबई कांग्रेस ने उत्तर भारतीय सम्मेलनों के आयोजन का फैसला लिया है। कोरोना को हराने के लिए मुंबई में इस साल 16 जनवरी को टीकाकरण अभियान की शुरुआत हुई थी। पहले चरण में हेल्थ केयर वर्कर्स को कोरोना का टीका लगाया जाना शुरू किया गया। दूसरे चरण में अन्य फ्रंटलाइन वर्कर्स और तीसरे चरण में बुज़ुर्गों का टीकाकरण शुरू किया गया था। इसके बाद 45 प्लस और 18 प्लस समूह के लोगों का टीकाकरण शुरू हुआ था। काफ़ी पहले शुरू होने के बावजूद स्थिति यह है कि बुज़ुर्गों का समूह टीकाकरण में पिछड़ गया है। बीएमसी स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक मुंबई में बुज़ुर्गों की संख्या ग्यारह लाख पैंतालीस हज़ार सोलह है। इनमें से सिर्फ़ अठहत्तर फ़ीसदी बुज़ुर्गों को कोरोना के टीके का पहला डोज दिया गया है। वहीं टीकाकरण में फ्रंटलाइन वर्कर्स के बाद 45 प्लस समूह के लोग सबसे आगे हैं। इस समूह के तिरानवे फ़ीसदी लोगों को वैक्सीन की पहली खुराक दी जा चुकी है। 18 प्लस समूह टीकाकरण में तीसरे नंबर पर है। इस समूह के पचासी फ़ीसदी लोगों को वैक्सीन की पहली खुराक मिल चुकी है। बीएमसी की कार्यकारी स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मंगला गोमारे ने बताया कि वैक्सीनेशन अभियान को रफ्तार देने के लिए बीएमसी जुटी हुई है। यही वजह है कि सितंबर में रिकॉर्ड तोड़ वैक्सीनेशन किया गया। सभी वर्गों का समय पर टीकाकरण हो, इसके लिए बीएमसी विभिन्न उपाय करती रहती है।
तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में मूसलाधार बारिश के चलते बाढ़ जैसे हालात हैं। कई घरों, दफ्तरों और रेस्टोरेंट में भी पानी भर गया है। तो महिला रेल यात्रियों की सुरक्षा को लेकर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो गया है। लखनऊ से मुंबई आ रही पुष्पक एक्सप्रेस में 20 साल की युवती के साथ गैंग rape की घटना हुई है। उधर लखीमपुर खीरी हिंसा मामले के आरोपी आशीष मिश्रा के crime ब्रांच के सामने हाजिर होते ही पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू ने अपना अनशन समाप्त कर दिया। इस बीच सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इंस्टाग्राम और फेसबुक की सर्विस हफ़्ते में दूसरी बार डाउन हुई है। यूजर्स को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा है। बड़ी खबर यह भी है कि कश्मीर में सिलेक्टिव किलिंग करने वाले आतंकियों पर बड़ी और कड़ी कार्रवाई की तैयारी चल रही है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने प्रदेश सरकार से इस नई चुनौती से निपटने पर चर्चा की है। देश में जारी अनेक हलचलों के बीच इन पाँच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में बीती रात हुई मूसलाधार बारिश के चलते बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। भारी बारिश के बाद ओल्ड सिटी के एक होटल तक पानी पहुँच गया। इसके अलावा कई घरों, दफ्तरों और और रेस्तरां में भी पानी भर गया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक भारी बारिश के बाद आई बाढ़ के चलते दो लोग नाले में बह गए, जिनकी तलाश की जा रही है। वनस्थलीपुरम और कुकुटपल्ली में नाले ओवरफ्लो हो गए हैं। शहर के कई हिस्सों में हुई तेज बारिश के बाद सड़कों पर घुटनों तक पानी भर गया। इस बीच बारिश की वजह से आठ उड़ानें रद्द कर दी गई है। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे कुछ वीडियो में रेस्तरां में पानी भरना और नाले में फंसी मोटरसाइकिल एवं पिकअप ट्रक बहते दिख रहे हैं।
हैदराबाद के मौसम विभाग के डायरेक्टर ने बताया है कि अगले 24 घंटों के दौरान हैदराबाद समेत तेलंगाना के कई जिलों में बारिश होने की संभावना है। हालात इस कदर बिगड़ चुके हैं कि लोगों के घरों के अंदर भी बारिश का पानी पहुंचने लगा है। मौसम विभाग के अनुसार रात साढ़े आठ से ग्यारह बजे के बीच 10 से 12 सेंटीमीटर बारिश हुई। निवासियों ने पिछले साल सितंबर अक्टूबर में बाढ़ की भयावहता को याद करते हुए कहा कि प्रशासन ने पिछले वाकयों से कोई सीख नहीं ली है और बुनियादी ढांचों पर भी कोई काम नहीं किया है। लखनऊ से मुंबई आ रही पुष्पक एक्सप्रेस में महिला यात्री के साथ गैंगरेप की घटना हुई है। जीआरपी मामले की जांच कर रही है। आरोपियों की संख्या चार बताई जा रही है। चारों आरोपियों की तलाश में संभावित जगहों पर दबिश दी जा रही है। जानकारी के मुताबिक ट्रेन के अंदर सात से आठ चोर घुसे और लूटपाट शुरू कर दी। घटना शुक्रवार की रात तकरीबन आठ बजे के आसपास स्लीपर कोच में हुई। पंद्रह से बीस यात्रियों से लूटपाट के बाद अचानक उनकी नज़र ट्रेन में यात्रा कर रही एक बीस साल की युवती पर गई। उन्होंने उसके साथ गैंगरेप किया। डर के कारण कोई यात्री विरोध नहीं कर पाया। ट्रेन तब घाट इलाके से गुजर रही थी। घाट पार करने के बाद कसारा रेलवे स्टेशन पहुंचने पर पीड़िता ने यात्रियों से मदद की गुहार लगाई। जीआरपी ने चार बदमाशों को हिरासत में लिया है, जबकि अन्य चार लोगों की तलाश में दबिश दी जा रही है। पुलिस के मुताबिक लुटेरों द्वारा लूटी गई तकरीबन छियानवे हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये की संपत्ति, जिनमें ज़्यादातर मोबाइल फ़ोन थे, और चौंतीस हज़ार दो सौ नकद बरामद किया है। इस घटना के बाद महिलाओं की सुरक्षा पर फिर से प्रश्न चिन्ह लग गया है, क्योंकि इसके पहले पुणे शहर में एक नाबालिग लड़की के साथ भी गैंगरेप का मामला सामने आया था। महिलाओं की सुरक्षा को लेकर एक बार फिर व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह लगा है, लोगों में रोष है। लखीमपुर खीरी हिंसा मामले में आरोपी और केंद्रीय मंत्री अजय कुमार मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा आखिरकार पूछताछ के लिए crime ब्रांच के सामने हाजिर हुए। उधर मंत्री के बेटे के crime ब्रांच पहुंचते ही पंजाब कांग्रेस प्रमुख नवजोत सिंह सिद्धू ने अपना अनशन समाप्त कर दिया। आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी की मांग को लेकर सिद्धू ने तीन अक्टूबर की हिंसा में मारे गए दिवंगत पत्रकार रमन कश्यप के लखीमपुर आवास पर शुक्रवार को मौन धारण कर लिया था। पहले वह कुछ देर बैठे रहे और बाद में टीन के शेड के नीचे तख्त पर लेट गए और आंखें बंद कर ली। सिद्धू को मनाने में अफसर लगे रहे। इस बीच लखीमपुर कांड के बाद लापता हुए आशीष आज मीडिया की नज़रों से बचते बचते आज crime ब्रांच के दफ्तर पहुंचे। उन्होंने अपने मुंह को रुमाल से ढक रखा था। बता दें कि लखीमपुर खीरी हिंसा मामले में आज crime ब्रांच ने पेशी के लिए 11 बजे तक की डेडलाइन तय कर दी थी। माना जा रहा था कि अगर आशीष आज नहीं पहुंचते तो पुलिस फिर अरेस्ट वारंट जारी करती। आशीष मिश्रा के खिलाफ बहराइच जिले निवासी जगजीत सिंह ने एफआईआर दर्ज कराई है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इंस्टाग्राम और फेसबुक की सर्विस हफ्ते में दूसरी बार डाउन हुई है। सर्वर डाउन होने की वजह से फेसबुक और इंस्टाग्राम कुछ वक्त के लिए बंद हो गया था। इसके कारण यूजर्स को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। हालांकि अब इंस्टाग्राम और फेसबुक की सेवा फिर से बहाल हो गई है। इससे पहले तीन और चार अक्टूबर को भी उपयोगकर्ताओं को इस परेशानी का सामना करना पड़ा था।
सर्वर डाउन होने पर फेसबुक ने ट्वीट कर बयान जारी किया है। फेसबुक ने कहा कि हमें माफ़ कीजिए, कुछ लोगों को हमारे ऐप्स और वेबसाइट तक पहुंचने में समस्या हो रही है। अगर आप हमारी सर्विस इस्तेमाल नहीं कर पा रहे तो हमें खेद है। हम जानते हैं कि आप एक दूसरे के साथ बातचीत करने के लिए हम पर कितना निर्भर है। अब हमने समस्या का समाधान कर दिया है। इस बार भी अपना धैर्य बनाए रखने के लिए फिर से धन्यवाद। फेसबुक के अलावा इंस्टाग्राम ने अपने बयान में कहा कि हमें माफ़ कीजिएगा, आप में से कुछ लोगों को अभी इंस्टाग्राम का इस्तेमाल करने में कुछ परेशानी हो रही होगी। हमें इसके लिए बहुत खेद है। फिलहाल चीज़ें अब ठीक हो गई है और अब सब कुछ सामान्य हो जाना चाहिए। हमारा सहयोग करने के लिए धन्यवाद। कश्मीर में सिलेक्टिव किलिंग करने वाले आतंकियों पर बड़ी और कड़ी कार्रवाई करने की तैयारी चल रही है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने प्रदेश सरकार से इस नई चुनौती से निपटने पर चर्चा की है। सूत्रों का कहना है कि सुरक्षा एजेंसियों और खुफिया एजेंसियों से कश्मीर में सक्रिय आतंकियों का ब्यौरा मांगा गया है। इन आतंकियों की मदद करने वालों की धरपकड़ भी होगी। कश्मीर में मौजूद कुछ आतंकी युवाओं से पहले सिलेक्टिव किलिंग करवाकर फिर उनको अपने संगठन में शामिल कर रहे हैं। गृह मंत्रालय आतंकियों की इस नई चाल का तोड़ निकालने के लिए मंथन कर रहा है। दरअसल the resistance front Lashkar Taiba का संगठन है। इस संगठन में सक्रिय कुछ आतंकी युवाओं को अपने साथ जोड़कर उनसे किलिंग करवा रहे हैं। युवाओं को टारगेट दिया जाता है कि उनको अपने लिए पिस्टल का इंतजाम करना है। इसके लिए उनके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। जब यह लोग पैसे से पिस्टल लेकर आते हैं, फिर इनके जरिए दूसरे युवाओं को पिस्टल दी जाती है और एक टारगेट दिया जाता है। वारदात को अंजाम देने के बाद टीआरएफ उसे अपने संगठन में शामिल कर लेता है। यही कारण है कि कश्मीर में युवा आतंकियों से सिलेक्टिव किलिंग कराई जा रही है।
दुनिया भर में राजनीतिक और कूटनीतिक रूप से कई हलचलें जारी हैं। भारत ने असम में बेदखली अभियान से संबंधित घटना के बारे में भ्रामक बयान देने के लिए मुस्लिम देशों के गुट इस्लामिक सहयोग संगठन की आलोचना की है। तो चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने एक बार फिर ताइवान को चीन में मिलाने की बात कही है। उन्होंने कहा कि चीन ने ताइवान के साथ शांतिपूर्ण एकीकरण करने की कसम खाई है। उधर IT पेशेवरों के लिए राहत भरी बात अमेरिका में व्हाइट हाउस से भी आई है। व्हाइट हाउस के प्रेस सचिव जेन साकी ने कहा कि राष्ट्रपति निश्चित तौर पर ग्रीन कार्ड जारी करने की प्रक्रिया में देरी को भी दूर करना चाहते हैं। इस बीच अफगानिस्तान के उत्तरी कुंदूज प्रांत में शिया मुस्लिमों को निशाना बनाकर मस्जिद पर हुए घातक विस्फोट में 100 लोग मारे गए, जबकि कई लोग घायल हो गए। अमेरिका अफगानिस्तान को लेकर गंभीर है, इसलिए अफगानिस्तान से अपनी सेना हटाने के बाद पहली बार उसने तालिबान के साथ बैठक करने की घोषणा की है। दुनिया भर में घटित इन पांच बड़ी घटनाओं को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
भारत ने असम में बेदखली अभियान से संबंधित घटना के बारे में भ्रामक बयान देने के लिए मुस्लिम देशों के गुट इस्लामिक सहयोग संगठन की आलोचना की। बता दें कि दरांग में अतिक्रमण रोधी अभियान के दौरान दो नागरिकों की मौत हो गई थी और कई पुलिसकर्मी घायल हो गए थे।
इसे लेकर ही मुस्लिम देश भारत के खिलाफ मुखर थे। भारत ने साफ कहा कि समूह के पास देश के आंतरिक मामलों पर टिप्पणी करने का कोई अधिकार नहीं है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि भारत ऐसे सभी अनुचित बयानों को खारिज करता है और उम्मीद करता है कि भविष्य में ऐसा कोई संदर्भ नहीं दिया जाएगा। बागची ने कहा, भारत को इस बात पर अत्यंत खेद हुआ कि इस्लामिक सहयोग संगठन ने भारतीय राज्य असम में दुर्भाग्यपूर्ण घटना पर तथ्यात्मक रूप से गलत और भ्रामक बयान जारी करके एक बार फिर भारत के आंतरिक मामलों पर टिप्पणी करने का फैसला किया। वह पिछले महीने असम के दरांग जिले की एक घटना पर ओआईसी की टिप्पणी के बारे में मीडिया के एक सवाल का जवाब दे रहे थे। बागची ने कहा, भारतीय अधिकारियों ने इस संबंध में उचित कानूनी कार्रवाई की है। दोहराया जाता है कि भारत के आंतरिक मामलों से संबंधित मुद्दों पर दखल देने का ओआईसी को कोई अधिकार नहीं है। उसे अपने मंच को निहित स्वार्थों से प्रभावित नहीं होने देना चाहिए। चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने एक बार फिर ताइवान को चीन में मिलाने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि चीन ने ताइवान के साथ शांतिपूर्ण एकीकरण करने की कसम खाई है। ऐसा जिनपिंग ने तब कहा है जब चीन और ताइवान के बीच पिछले एक हफ्ते से तनाव बहुत बढ़ा हुआ है। लोकतांत्रिक ताइवान पर चीनी संप्रभुता स्वीकार करने का जबरदस्त दबाव है, लेकिन ताइवान ने अपनी स्वतंत्रता की रक्षा करने का संकल्प लिया है। ताइवान की राष्ट्रपति साई इंग वेन ने कहा है कि हम अपनी राष्ट्रीय संप्रभुता और अपने लोगों की रक्षा के साथ ही क्षेत्रीय शांति बनाने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं। हम वह सब कर रहे हैं जो कि हम कर सकते हैं। हम साथ काम करने वाले समान विचारधारा वाले देशों की सराहना करते हैं। दूसरी तरफ बीजिंग के Great Hall of the People में बोलते हुए शी जिनपिंग ने कहा है कि चीनी लोगों की अलगाववाद का विरोध करने की शानदार परंपरा है। उन्होंने कहा है कि ताइवान की स्वतंत्रता अलगाववाद मातृभूमि के पुनर्मिलन में सबसे बड़ी बाधा है। यह राष्ट्रीय कायाकल्प के लिए सबसे गंभीर खतरा है। शांतिपूर्ण एकीकरण ताइवान के लोगों के सभी हितों को पूरा करता है। किसी को चीन के संकल्प, इच्छा शक्ति, संप्रभुता और अखंडता को कम करके नहीं आंकना चाहिए। अमेरिका का आकर्षण दुनिया भर के IT पेशेवरों को हमेशा से ही ललचाता रहा है। इसमें भारत के युवाओं की संख्या बहुत ज्यादा होती है, मगर वहां की नागरिकता से संबद्ध ग्रीन कार्ड की प्रक्रिया बेहद पेचीदा है। हजारों प्रतिभाशाली भारतीय प्रौद्योगिकी पेशेवरों को ग्रीन कार्ड देने में अत्यधिक देरी भारतीय अमेरिकियों और यहाँ रहने वाले उनके आश्रित बच्चों की चिंता का प्रमुख कारण है। ऐसे लोगों को ग्रीन कार्ड जारी करने की प्रक्रिया में कभी-कभी दशकों लग जाते हैं। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव जैन साकी ने कहा कि राष्ट्रपति निश्चित तौर पर ग्रीन कार्ड जारी करने की प्रक्रिया में देरी को भी दूर करना चाहते हैं, ताकि 1 अक्टूबर को लगभग अस्सी हजार अप्रयुक्त रोजगार आधारित ग्रीन कार्ड की बर्बादी पर एक सवाल का जवाब दे रही थी। यह बर्बादी इसलिए हुई क्योंकि US Citizenship and Immigration Services green card की प्रतीक्षा कर रहे कई लाखों लोगों को इन्हें आवंटित करने में असमर्थ है।
भारतीय प्रौद्योगिकी पेशेवरों ने बिडेन प्रशासन और अमेरिकी कांग्रेस से उन ग्रीन कार्ड स्लॉट को समाप्त नहीं होने देने के लिए आवश्यक विधायी परिवर्तन करने का आग्रह किया था। इनमें से हजारों के लिए यह इंतजार दशकों का है। अफगानिस्तान के उत्तरी कुंदुज प्रांत में शिया मुस्लिमों को निशाना बनाकर मस्जिद पर हुए घातक विस्फोट में 100 लोग मारे गए, जबकि कई लोग घायल हो गए। इस आतंकवादी हमले की जिम्मेदारी इस्लामिक स्टेट खुरासान, जिसे आईएसआईएस के नाम से भी जाना जाता है, गत 26 अगस्त को काबुल एयरपोर्ट पर हुए आत्मघाती बम विस्फोट के बाद से यह आतंकी समूह आईएसआईएस खुरासान का सबसे घातक हमला था, जिसमें लगभग 170 नागरिक और 13 अमेरिकी सैनिक मारे गए थे। रिपोर्ट के अनुसार यह विस्फोट अफगानिस्तान के उत्तरी कुंदुज प्रांत में सैयद आबाद मस्जिद में उस वक्त हुआ जब स्थानीय निवासी नमाज के लिए मस्जिद में शामिल हुए थे। इस विस्फोट में अब तक 100 से अधिक लोगों की जान जा चुकी है। बता दें कि 15 अगस्त को अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद से आईएसआईएस से जुड़े आतंकवादी हमले बढ़ गए हैं। आतंकवादी हमलों में वृद्धि ने दोनों समूहों के बीच व्यापक संघर्ष की आशंका को बढ़ा दिया है। इससे पहले रविवार को भी काबुल की एक मस्जिद में हुए विस्फोट में कम से कम 12 लोगों की मौत हो गई थी और 32 अन्य घायल हो गए थे। घटना काबुल की ईदगाह मस्जिद में भीड़-भाड़ वाली जगह पर हुई थी। अफगानिस्तान से अपनी सेना हटाने के बाद पहली बार अमेरिका ने तालिबान के साथ बैठक करने की घोषणा की है। अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने जानकारी दी है कि अमेरिका कतर की राजधानी दोहा में तालिबान के वरिष्ठ नेताओं के साथ अपनी पहली व्यक्तिगत बातचीत करेगा। यह बैठक इस वीकेंड पर होगी। अमेरिका और तालिबान के बीच होने वाली बैठक में कई एजेंडे शामिल होंगे। एजेंसियों ने कहा कि इस मीटिंग का उद्देश्य अफगानिस्तान से फंसे विदेशी नागरिकों और जोखिम वाले अफगानों की निकासी को आसान बनाना होगा। इसके अलावा अमेरिका अफगानिस्तान में महिलाओं के अधिकारों को लेकर भी तालिबान पर दबाव बनाएगा। अमेरिका ने जोर देकर कहा कि इस बैठक का कतई यह संकेत नहीं कि वह अफगानिस्तान में तालिबान शासन को मान्यता दे रहा है। प्रवक्ता ने कहा कि हम इसे लेकर साफ है कि तालिबान को कार्यों के जरिए ही हमारी वैधता हासिल करनी होगी। अफगानिस्तान एक गंभीर आर्थिक संकुचन और संभावित मानवीय संकट की संभावना का सामना कर रहा है। हम तालिबान पर भी मानवीय एजेंसियों को जरूरत के क्षेत्रों में मुफ्त पहुंच की अनुमति देने के लिए भी दबाव डालेंगे।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।